हेलो एवरीवन, आज का वीडियो कंटिन्यू करते हैं हम एक्सरसाइज Ex-7.2 और क्वेश्चन नंबर है 23, Percentage चैप्टर है Class-8th से। तो आज का जो सवाल है वो है a shopkeeper sells a sweater at a loss of 5%, okay, if he had sold it for 260 more. अगर वो उसको 260 रुपीज़ ज़्यादा में सेल करता है तो उसका प्रॉफिट कितना हो जाता है, 15% हो जाता है। Calculate the purchase price of sweater. तो आपको इसकी कॉस्ट प्राइस जो है वो पता करनी है, तो हम इसको कैलकुलेट करते हैं। ओके, तो फिर हम कंटिन्यू करते हैं। सॉल्यूशन में क्या होगा कि इसकी, अ, सेलिंग प्राइस हमें निकालनी है। तो मान लीजिए हम जो कॉस्ट प्राइस है उसको हम एक्स मान लेते हैं, क्योंकि हमें कॉस्ट प्राइस नहीं पता है। तो suppose, suppose cost price of the sweater, ठीक है, हमें पता नहीं है तो हम क्या मान लेंगे, स्वेटर की जो कॉस्ट प्राइस है वो एक्स है। लॉस परसेंट आपका दिया हुआ है, लॉस परसेंट कितना है, 5% है। ओके, तो एसपी क्या हो जाएगी, सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगी, 1 minus loss percent, okay, of rupees X, क्योंकि आपको, आपने सपोज किया है कि जो सीपी है वो हमारा एक्स है, तो हमने 1 minus loss percent of rupees CP होता है, तो सीपी हमारा एक्स है तो हमने एक्स लिखा है। ओके, नेक्स्ट हम क्या करेंगे, सेलिंग प्राइस इक्वल टू क्या हो जाएगा, one minus five percent, sorry one minus five percent है, इसका मतलब फाइव अपॉन हंड्रेड हम लिखेंगे, ऑफ की जगह मल्टीप्लाई, और एक्स हमारा क्या है, एक्स ही है, क्योंकि जो कॉस्ट प्राइस है वो एक्स है तो हम एक्स ही लिखेंगे। इसको हम सॉल्व करेंगे, hundred minus five, ninety five upon hundred आ जाएगा। Okay, multiply X, S P equal to ninety five upon, ninety, sorry, ninety five upon hundred multiply X. अगर हम इसको कट करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, 5 से 19 टाइम्स जाएगा और ये 5 से 20 टाइम्स जाएगा। तो सेलिंग प्राइस हमारी क्या निकलेगी, नाइनटीन एक्स अपॉन ट्वेंटी। ये हमारी सेलिंग प्राइस है और प्राइस है इसलिए हम यहाँ पे रुपीज़ लिखेंगे। तो ये हमारी सेलिंग प्राइस निकल गई। अब आपको क्या है कि 15% प्रॉफिट इसमें है ना, अगर वो टी, अ, टू सिक्सटी रुपीज़ ज़्यादा में सेल करता है तो उसका जो प्रॉफिट है वो कितना है, 15% है। तो हम नेक्स्ट कंडीशन लेंगे। Now profit equal to 15%, okay, तब सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगी, selling price equal to 1 plus fifteen upon hundred, okay, of जो कॉस्ट प्राइस है वो एक्स ही है, हम एक्स लेंगे। तब यहाँ पे क्या हो जाएगा, हंड्रेड प्लस फिफ्टीन, इसको हम सॉल्व करेंगे तो हंड्रेड प्लस फिफ्टीन तो hundred fifteen upon hundred, okay, multiply x आएगा। अब हम इसको अगर सॉल्व करते हैं one fifty upon hundred x, इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, फाइव टाइम्स चले जाएगा ट्वेंटी, और ये हो जाएगा फाइव टू जा टेन, ट्वेंटी थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो जो एस पी है वो क्या हो जाएगा, twenty three x upon twenty, okay. ये हमारा सेलिंग प्राइस। अगर फिफ्टीन परसेंट प्रॉफिट में है तो उसका सेलिंग प्राइस क्या है, twenty three x upon twenty है, ठीक है। और फिफ्टीन और फाइव परसेंट लॉस में उसका जो एस पी है वो कितना है, nineteen x upon twenty, okay. According to given questions, according according to question, question में क्या दिया हुआ है, ओके, आपके सवाल में दिया हुआ है कि अगर वो टू सिक्सटी ज़्यादा में सेल करता है तब उसको फिफ्टीन परसेंट का प्रॉफिट होता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, नेक्स्ट इक्वेशन आपका बन जाएगा, सेलिंग प्राइस है फिफ्टीन परसेंट प्रॉफिट पे उसकी सेलिंग प्राइस क्या है, twenty three x upon twenty है, ओके। आपको शो हो रहा है, ठीक है। According to question fifteen percent profit पे उसकी जो सेलिंग प्राइस है वो क्या निकली है, twenty three x upon twenty. आपके क्वेश्चन में दिया हुआ है कि फाइव परसेंट जो सेलिंग प्राइस है वो नाइनटीन एक्स अपॉन ट्वेंटी है, ठीक है, नाइनटीन एक्स अपॉन ट्वेंटी। अगर इसको वो टू सिक्सटी रुपीज़ ज़्यादा में सेल करता है, है ना, प्लस टू सिक्सटी, क्योंकि टू सिक्सटी रुपीज़ ज़्यादा में सेल करने पे उसे फिफ्टीन परसेंट का प्रॉफिट होता है। तो ये वाली सेलिंग प्राइस इक्वल टू हो जाएगी nineteen x cost price plus two sixty more, क्योंकि टू सिक्सटी ज़्यादा में उसे सेल करना है तब उसको इतनी सेलिंग प्राइस होगी, है ना। आपका ये क्वेश्चन हो गया twenty three x upon twenty, fifteen percent जब प्रॉफिट लेके अगर वो सेल करता है तो उसकी जो सेलिंग प्राइस है वो ये है, ओके। तो सेलिंग प्राइस इक्वल टू हो जाएगी उसकी पहले की जो कॉस्ट प्राइस है, ओके, पहले की जो सेलिंग प्राइस है उसको टू सिक्सटी ज़्यादा में उसको सेल करना है। आपके क्वेश्चन में लिखा हुआ है अगर वो टू सिक्सटी मोर अगर सेल करता है तब उसकी जो सेलिंग प्राइस है फिफ्टीन परसेंट ज़्यादा होती है। इसीलिए आपका इक्वेशन बनेगा twenty three x twenty three x upon twenty equal to nineteen x upon twenty plus two sixty, ठीक है, क्योंकि टू सिक्सटी ज़्यादा में उसे सेल करना है। हो सकता है आपको क्लियर हो गया होगा।
ठीक है, अगर आप सवाल को ध्यान से देखोगे तो ये क्यों हमने लिखा आपको क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो ये वाला इक्वेशन है। अब हम क्या करेंगे, एक्स एक्स को एक तरफ ले लेंगे, क्योंकि अब आपको क्या करना है, एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, तभी आपका जो वैल्यू है वो निकलेगा। तो ये हो जाएगा twenty three x upon twenty. ठीक है, अब ये नाइनटीन एक्स इधर आएगा, देन ये नाइनटीन एक्स माइनस में हो जाएगा, इधर प्लस है, इक्वल के इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, twenty equal to two sixty. Okay, अब जैसे हम एलसीएम निकालते हैं, है ना, इस तरह के जो सवाल सॉल्व होते हैं, तो ट्वेंटी हो जाएगा, twenty three x minus nineteen x equal to two sixty. तो ट्वेंटी थ्री से अगर नाइनटीन जाता है तो कितना, यहाँ पे हटा के यहाँ पे क्लियर करते हैं। ठीक है, four x upon twenty equal to two sixty. Okay, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्स अपॉन फाइव, यहाँ पे आपने देखा एक्स अपॉन फाइव क्यों आया, ठीक है, हम सीधे एक्स अपॉन फाइव लिख रहे हैं, इक्वल टू टू सिक्सटी। तो एक्स इक्वल टू आपका क्या होगा, इसलिए एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, two sixty multiply five. Okay, अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास क्या, ओके, अगर हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ पे क्या, ये गलत है, आ जाएगा rupees thirteen hundred, thirteen hundred. Okay, तो जो आपकी कॉस्ट है वो क्या हो जाएगी, कॉस्ट प्राइस, इसलिए सीपी ऑफ द स्वेटर, यहाँ पे शो नहीं हो रहा है, इक्वल टू थर्टीन हंड्रेड। ओके, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट है ट्वेंटी फोर सवाल। ट्वेंटी फोर में क्या है, Janaki sold her leather purse at eight percent loss. Okay, if he, if she had sold it for rupees one fifty more, अगर वो वन फिफ्टी ज़्यादा में उसको सेल करती है, she would have made twelve percent profit. तो आपको उसकी सेलिंग प्राइस पता करनी है। अगर यहाँ पे सेलिंग प्राइस नहीं दी, हम क्या करते हैं, यहाँ पे सेलिंग प्राइस को सपोज कर लेते हैं। Suppose selling price of purse equal to है एक्स, तो फिर हम वही फॉर्मूला पुट करेंगे। लॉस आपका दिया हुआ है, लॉस एट परसेंट का दिया हुआ है ना, फर्स्ट कंडीशन लॉस एट पर एट परसेंट है, इसलिए रुपीज एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन माइनस एट परसेंट का मतलब eight upon hundred of C P. Okay, next हम क्या करेंगे, चूँकि सेलिंग प्राइस इक्वल टू होता है one minus L upon hundred of C P, okay, rupees X, हम सिर्फ एक्स ही लिखते हैं, ओके। हंड्रेड में से अगर एट को माइनस करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो हंड्रेड माइनस एट, इसका मतलब नाइन्टी टू अपॉन हंड्रेड आएगा, ओके, ऑफ सीपी। सीपी हमें पता नहीं है इसलिए हम ऑफ सीपी ही लिखेंगे। इसलिए सीपी इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका, सीपी इक्वल टू हो जाएगा X multiply hundred upon ninety two हो जाएगा, ओके। ये क्या हो गया, hundred X upon ninety two, ये आपका कॉस्ट प्राइस निकल आया, ओके। आपको पता होगा किस तरह से निकालना है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। हमने जो सीपी है कॉस्ट प्राइस इक्वल टू क्या हो जाएगा, X multiply hundred upon ninety two, okay. इस तरह से हम लोगों ने पहले भी सवाल सॉल्व किए हैं, इसलिए सीपी इक्वल टू इस इक्वेशन में आएगा। आपको समझ में आया ऐसा क्यों आया। नेक्स्ट है, अब अगर उसको ट्वेल्व परसेंट प्रॉफिट होता है, नाउ प्रॉफिट इक्वल टू कितना है, ट्वेल्व परसेंट है ना। ट्वेल्व परसेंट सवाल में दिया हुआ है कि now profit equal to twelve, sorry twelve percent, okay. Then C P equal to क्या हो जाएगा, sorry S P equal to, S P equal to वही फॉर्मूला हम पुट करेंगे, वन प्लस ट्वेल्व परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, देन ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड, ठीक है, ऑफ सीपी, ऑफ सीपी। अब हम यहाँ पे वही निकालेंगे, एस पी इक्वल टू का हो जाएगा, अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो हंड्रेड ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। Hundred plus twelve equal to hundred twelve upon hundred of C P. C P आपका कितना निकला, hundred upon hundred X multiply ninety two, तो हम वहीं पे लिखेंगे hundred X upon ninety two, okay. इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो क्या आ जाएगा, जीरो जीरो कट जाएंगे, तो ये क्या हो गया, one, one hundred twelve X upon ninety two, ठीक है। यहाँ तक आपको पता चल गया एट परसेंट लॉस पे उसका जो कॉस्ट प्राइस है वो कितना निकला, hundred X upon ninety two, okay. और यहाँ पे जो सेलिंग प्राइस है ट्वेल्व परसेंट प्रॉफिट पे, उसका सेलिंग प्राइस कितना निकला, hundred twelve X upon ninety two, okay. तो जो गिवन कंडीशन आपको दी हुई है, गिवन आपको क्या दिया हुआ है यहाँ पे देखिए, if she had sold it for 150 more, अगर वो 150 रुपीज़ ज़्यादा में उसको सेल करती है, ठीक है, तो उसको कितने का प्रॉफिट हो रहा है, 12% का प्रॉफिट हो रहा है। इसलिए हमारा इक्वेशन क्या बन जाएगा, इसलिए हमारा इक्वेशन बन जाएगा 112x। ओके, सेलिंग प्राइस है 12% प्रॉफिट पे 112x अपॉन 92, 112x अपॉन 92। यहाँ पे लिखना आप, यहाँ पे मेरा रह गया गिवन कंडीशन, गिवन कंडीशन क्योंकि आपको कंडीशन दिया हुआ है कि 112x, ओके, सेलिंग प्राइस इतनी है, अगर वो 150 मोर में, तो आपका जो सेलिंग प्राइस है वो एक्स है, हमने यहाँ पे सपोज किया हुआ है, देखिए suppose selling price of purse equal to X है, ठीक है, तो सेलिंग प्राइस को अगर वो 150 मोर में सेल करती है, है ना, तो जो उसकी फाइनल जो है सेलिंग प्राइस वो क्या हो जाएगी, एक्स प्लस 150 हो जाएगी, तभी तो उसको सेलिंग प्राइस ये मिला है ना, क्योंकि उसने लिखा था कि अगर जो प्रॉफिट है 12% ज़्यादा हो रहा है, अगर उसकी जो कॉस्ट, अ, सेलिंग प्राइस है उसको वो 150 ज़्यादा में सेल करती है, तो एक्स में तो सेल कर रही है, उसी में अगर वो 150 ज़्यादा सेल करेगी तो उसका जो सेलिंग प्राइस है वो ये हो जाएगा उसका, है ना। तो हम इसी में करेंगे एक्स प्लस 150, क्योंकि ये इसकी फर्स्ट सेलिंग प्राइस है, इसमें अगर वो 150 ज़्यादा कर देगी तो उसका जो सेलिंग प्राइस है एस पी है वो क्या हो जाएगा 112x अपॉन 92, ये आपके सवाल में दिया हुआ है, ठीक है। तो हम इसी कंडीशन में लेके जाएंगे इसको, क्या हो जाएगा 112x अपॉन 92, एक्स एक्स है एक साथ हम लेके आएंगे इधर, अब ये इधर आएगा तो माइनस एक्स हो जाएगा, यहाँ पे 150 है, ओके। अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो 112x माइनस 92x अपॉन 92 इक्वल टू 150 आएगा, ओके। अब हम इसको सॉल्व करते हैं, 112 में से अगर 92 माइनस होगा तो 220 और 11 से 9 गया 2, ओके, 20 आएगा, 20x अपॉन 92 इक्वल टू 150, ओके। एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, एक्स इक्वल टू हो जाएगा 150 मल्टीप्लाई 92, ओके, ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वाला सिस्टम अपॉन यहाँ पे 20 आ जाएगा, ठीक। अब हम इसको सॉल्व करेंगे, ज़ीरो ज़ीरो तो कट गए, ठीक है, ज़ीरो ज़ीरो कट गया। अब टू से नाइन्टी टू को हम मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक, टू से हम नाइन्टी टू को कट कर देते हैं, टू फोर ज़ा एट, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, तो एक्स इक्वल टू क्या आ रहा है, forty six multiply fifteen. Okay, तो अगर हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, फिफ्टीन सिक्स ज़ा ज़ीरो, हाथ में है नाइन, और फिर फिफ्टीन फोर ज़ा सिक्सटी और सिक्सटी नाइन। ओके, ये हो जाएगा आपका cost price. Okay, sorry selling price, इसलिए S P of the purse equal to rupees six ninety.